Hello students, welcome back in Goodwill Educare. क्या हाल चाल है बच्चे, कैसे हैं आप लोग, कैसा चल रहा है आप लोग का पढ़ाई लिखाई? अच्छा चल रहा है? चलिए, अच्छा चल रहा है तो बहुत अच्छी बात है। स्टूडेंट्स, आज मैं एक नया चैप्टर आपको पढ़ाने जा रहा हूं और उस चैप्टर का नाम है डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन ये चैप्टर जो है अक्सर स्टूडेंट्स को टफ लगता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा लोग कहते हैं, है ना। मैं जब पढ़ाऊंगा तो आप कहोगे सर ये तो बहुत इजी है, आप ऐसा समझाते हैं कि टफ चैप्टर भी जो लोग कहते हैं उसको इजी बना देते हैं। तो वही क्रम में आज मैं one of the toughest chapter जो लोग मानते हैं डेप्रीसिएशन को, उसको मैं आज आपको easiest and in depth explanation के साथ पढ़ाने जा रहा हूं। तो मेरे साथ आप बने रहिएगा और मेरे साथ साथ पेन और पेपर लेके सामने बैठ जाइए, ताकि मैं जो समझाऊंगा उसको समझिएगा भी और नोट्स भी बनाइएगा। ठीक है, चलिए तो बच्चे आज हम लोग का डेप्रीसिएशन का पार्ट फर्स्ट है और आज हम जो बेसिक्स हैं डेप्रीसिएशन के बारे में, कौन-कौन सा टर्म यूज करते हैं, डेप्रीसिएशन होता क्या है, किन एसेट्स पे डेप्रीसिएशन इंपोज करते हैं, किस पे डेप्रीसिएशन इंपोज नहीं करते हैं, डेप्रीसिएशन के मेथड्स क्या होते हैं, जो भी बेसिक्स हैं वो आज के क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, जिससे कि नेक्स्ट क्लास में जब मैं आपको न्यूमेरिकल समझाऊं तो आपको समझ में आए। ठीक है, चलिए तो इसी क्रम में सेशन की शुरुआत करते हैं एक दमदार लाइक के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए बच्चे, आज के क्लास का हमारा टॉपिक है डेफिनेशन ऑफ डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन का डेफिनेशन क्या है, characteristics of depreciation, causes of depreciation, need, importance और objects, that is objective of providing depreciation, and factors और एलिमेंट्स अफेक्टिंग डेप्रीसिएशन। ये पांच टॉपिक के बारे में आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं डेफिनेशन ऑफ डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन का डेफिनेशन क्या होता है, that is the meaning of depreciation. ठीक है, देखिए नोट करिएगा डेफिनेशन ऑफ डेप्रीसिएशन। देखो बच्चे, जो डेप्रीसिएशन है, डेप्रीसिएशन जो वर्ड है, इस डेप्रीसिएशन वर्ड का मतलब क्या होता है, ध्यान देना।
डेप्रीसिएशन का मतलब होता है मूल्य में कमी, मूल्य में कमी, कि जब कोई फिक्स्ड एसेट्स हम लगातार यूज करते हैं, जब कोई फिक्स्ड एसेट्स हम लगातार यूज करते हैं तो यूज करने से उसका वैल्यू कम होता है, तो हम कहते हैं मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट कर रहा है। जैसे मान लो ये डिजिटल बोर्ड, ये डिजिटल बोर्ड और ये होल सेटअप, डिजिटल बोर्ड का जो स्टूडियो का सेटअप है, ये फिक्स्ड एसेट्स है, है ना? अपने लिए फिक्स एसेट्स है ना जी, क्योंकि हम रीसेल के लिए तो खरीदे नहीं है, लॉन्ग टर्म यूज के लिए। अब मैंने खरीदा होल सेटअप 5 लाख रुपए में, क्या आज मैं बेचूँगा इसको तो 5 लाख मिलेगा? नहीं। कहोगे क्यों सर? क्योंकि यूज करने से इसका वैल्यू कम हो गया, डेप्रीसिएट कर रहा है ईच ईयर। आप मान लो बाइक और स्कूटी चलाते हो, तो क्या अगर आपने एक बाइक 1 लाख रुपए खरीदा, 2 साल बाद बेचोगे तो 1 लाख मिलेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि यूज करने से उसका वैल्यू कम हो रहा है, आपका एसेट्स डेप्रीसिएट कर रहा है। तो बच्चे अल्टीमेटली डेप्रीसिएशन का मतलब क्या होता है? Decrease in the value of fixed assets due to gradual use. कि जब कोई भी फिक्स्ड एसेट्स हम लगातार यूज करते हैं, जब कोई भी फिक्स्ड एसेट्स हम लगातार यूज करते हैं तो यूज करने से उसका वैल्यू कम होता है, तो हम कहते हैं मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट कर रहा है, मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट कर रहा है। चलिए देखते हैं बच्चे, depreciation is the gradual and permanent decrease. Depreciation is gradual मतलब लगातार, and permanent decrease in the value of an assets from any cause, मतलब किसी भी कारण से, चाहे वियर एंड टीयर हो, यूज हो, पासेज ऑफ टाइम हो, एक्सपायरी ऑफ लीगल राइट हो, किसी भी कॉजेज से असेट्स का वैल्यू घट रहा है तो हम कहते हैं उसे कि मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट कर रहा है। This definition is given by R N Carter. Next एक और डेफिनेशन है, स्पाइसर एंड पेगलर साहब दिए हैं एक और डेफिनेशन। इनका डेफिनेशन देखते हैं क्या कह रहा है कि depreciation is the measure of exhaustion of effective life of an assets from any cause during a given period. आपको मैं एक डेफिनेशन इजी वे में लिख रहा हूं, लिखिए depreciation is the decrease in, in the value of, depreciation is the decrease in the value of fixed assets due to gradual use. Depreciation is decrease in the value of fixed assets due to gradual use. और इस डेफिनेशन के आगे मेरा नाम लिख लो, Chandan Sir. ठीक है कि जब कोई भी फिक्स्ड एसेट्स हम लगातार यूज करेंगे तो यूज करने की वजह से उसका वैल्यू कम होगा, तो हम कहते हैं मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट कर रहा है। I hope आपको मीनिंग समझ में आ गया। अच्छा, कोई भी एसेट्स यूज करेंगे तो यूज करने से जो उसका वैल्यू कम हो रहा है day by day, year by year, उसे कहते हैं डेप्रीसिएशन। आप कोचिंग में बेंच डेस्क यूज करते हो, एसी यूज करते हो, जरा सोच के बताओ, एक एसी मैंने दो साल पहले खरीदा चालीस हजार में, क्या आज उस एसी को बेचेंगे तो चालीस हजार मिलेगा? नहीं। कहोगे सर आप यूज किए तो यूज करने से उसका दाम कम हो गया, तो यूज करने से दाम कम हुआ ना, तो उसको कहेंगे मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट करता है। और जितने भी फिक्स एसेट्स से यूज करने से सबका वैल्यू घटता है, केवल एक फिक्स एसेट्स है जिसका वैल्यू घटता नहीं बल्कि, बल्कि बढ़ता है, इंक्रीज करता है। बता सकते हो नाम? Land. All fixed assets decreases, depreciate, value of all fixed assets depreciate except land. जमीन का कोई लाइफ नहीं होता है बच्चे। जिस चीज का एक फिक्स लाइफ होता है, जिस चीज का एक फिक्स लाइफ होता है उसको यूज करने से वैल्यू घटता है, बट जिस चीज का कोई फिक्स लाइफ नहीं है उसको यूज कर, करने से वैल्यू नहीं घटेगा। जमीन एक नेचुरल रिसोर्स है, उसको यूज करने से वैल्यू घटता उठता नहीं है। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? चलिए ओके, इसको नोट कर लो बच्चे, नोट इट, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है फीचर्स, फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं? तो देखिए, डेप्रीसिएशन का फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है depreciation is decline in the value of fixed assets except land. Decline in the value of fixed assets except land. जमीन को छोड़ के जितना फिक्स एसेट्स है सबका वैल्यू कम होता है। Decrease in the value of fixed assets except land. जमीन को छोड़ के सभी फिक्स एसेट्स का वैल्यू घटता है।
नेक्स्ट है depreciation is gradual and continuing process. लगातार depreciation होता है, ग्रेजुअल एंड कंटिन्यूइंग प्रोसेस है। डेप्रिसिएशन इज, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी कभी एमसीक्यू में पूछ देता है। Depreciation is not the process of valuation of assets. Depreciation assets का वैल्यूएशन का प्रोसेस नहीं है, but the process of allocation of cost of an assets to its effective span of life. Depreciation is not the process of valuation of assets. Depreciation में एसेट्स का वैल्यूएशन नहीं होता है, बट एसेट्स के कॉस्ट को अलोकेट करते हैं, बांटते हैं उसके इफेक्टिव लाइफ में। जैसे एक एसेट्स अगर हम 2 लाख का खरीदें, ठीक है, और 10 साल चलेगा और 10 साल बाद वो हमें 20,000 रुपया में सेल हो जाएगा, तो अच्छा 2 लाख में खरीदे हैं, देखना 2 लाख में खरीदे हैं, 10 साल बाद बेचेंगे तो 20,000 मिल जाएगा, तो 2 लाख में दाम कितना घटा, 1,80,000। 2 लाख में का एसेट्स में से 20,000 मिल जाए, दाम एक अस्सी घटा 10 साल में। ईच ईयर 18,000 वैल्यू कम हो रहा है, ईच ईयर के प्रॉफिट एंड लॉस में 18,000 हम लिखेंगे, ठीक है ना। तो डेप्रिसिएशन क्या है, not the process of valuation of assets but the process of allocation of cost of an assets to its effective span of life. Next, it decreases not only the book value, sorry, it decreases only the book value of assets, not the market value. ध्यान रखना है कि डेप्रिसिएशन इंपोज करने से एसेट्स का बुक वैल्यू कम होता है। बुक वैल्यू मतलब वो वैल्यू जिस प्राइस पे एसेट्स को हमने बिजनेस के बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड किया है। डेप्रिसिएशन से मार्केट वैल्यू कम नहीं होता है, मार्केट में जो प्राइस प्रीवेलिंग प्राइस है वो तो रहेगा ही रहेगा। डेप्रिसिएशन इंपोज करने से एसेट्स का जो बुक वैल्यू है वो कम होगा। तो लिखा है it decreases only the book value of assets not the market value, ठीक है। Next, after that it is it is non cash expense. Depreciation जो है वो नॉन कैश एक्सपेंस है, it does not involve any cash outflow, does not involve any cash outflow. इससे बिजनेस का कैश आउटफ्लो नहीं होता है। जैसे हम एसेट्स पे डेप्रिसिएशन इंपोज करते हैं तो इसके लिए हम किसी को कैश देते नहीं हैं, बस हमारा एसेट का वैल्यू कम हो रहा है, we are writing it as an expense but it does not involve any cash outflow. Business का कैश इससे बाहर जाता नहीं है। Depreciation is non cash expense, ठीक है। नेक्स्ट है depreciation is indirect expense. Depreciation एक इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, it is transfer to debit side of profit and loss account. जैसे ना सेशन के एंड में आप जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पर बनाएँगे तो डेप्रिसिएशन को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है, ओके।
Term use for writing different assets, different assets के वैल्यू को राइट ऑफ करने के लिए कौन-कौन सा टर्म यूज करते हैं। देखिए डेप्रीसिएशन वर्ड जो यूज करते हैं बच्चे, ये टेंजेबल एसेट्स को राइट ऑफ करने के लिए करते हैं, टेंजेबल फिक्स एसेट्स को। टेंजेबल मतलब वो एसेट जिसको हम टच कर सकते हैं, जैसे मान लो फर्नीचर हो गया, मशीन हो गया, इसको राइट ऑफ करने के लिए आप डेप्रीसिएशन वर्ड यूज करते हैं। एमोर्टाइजेशन वर्ड इनटेंजेबल एसेट्स को राइट ऑफ करने के लिए, जैसे मान लो, अ, पेटेंट हो गया, गुडविल हो गया, गुडविल पेटेंट राइट ऑफ करेंगे तो उसके लिए एमोर्टाइजेशन वर्ड यूज करते हैं। डेप्लेशन, जो वेस्टिंग एसेट्स होता है इसको राइट ऑफ करने के लिए डेप्लेशन वर्ड यूज करते हैं। एग्जाम्पल हो गया natural resources, natural resources like coal, petroleum etcetera, इनको राइट ऑफ करने के लिए डेप्लेशन वर्ड यूज करते हैं। ठीक है, तो बच्चे इसको नोट कर लीजिए, आप नोट कर लीजिए इसको, हो गया, डन। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कॉजेज ऑफ डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन के कॉजेज क्या-क्या हैं, किन-किन वजहों से एसेट्स का वैल्यू कम हो रहा है, that is causes of depreciation. तो चलिए देखते हैं डेप्रीसिएशन के कॉजेज क्या-क्या हैं। पहला है बाय कांस्टेंट यूज। बच्चे जब हम को, लगातार कोई भी फिक्स एसेट्स को यूज करते हैं तो यूज करने से उसका वैल्यू कम होता है, कांस्टेंट यूज की वजह से भी मेरा एसेट्स डेप्रीसिएट करता है। ठीक है, नेक्स्ट है बाय एक्सपायरी ऑफ टाइम, कि एक्सपायरी ऑफ टाइम का मतलब हो गया कि जो जो समय बीतते जाता है, जो जो समय बीतते जाता है तो हमारे एसेट्स का वैल्यू कम होते जाता है। तो एक्सपायरी ऑफ टाइम की वजह से भी हमारे एसेट्स का वैल्यू कम होगा। ठीक ना, जैसे आप एसेट्स नहीं भी यूज करोगे तो बारिश की वजह से उस एसेट्स का वैल्यू कम हो रहा है, पासेज ऑफ टाइम की वजह से एसेट्स का वैल्यू कम हो रहा है। नेक्स्ट है एक्सपायरी ऑफ लीगल राइट। जैसे आप, आपने किसी से कोई लीगल राइट लिया है और जो जो वो समय बीतते जाएगा तो आपके एसेट्स का वैल्यू क्या होगा, कम होते जाएगा। ऑब्सोलेंस, ऑब्सोलेंस क्या होता है, नए टेक्नोलॉजी के आने से पुराना टेक्नोलॉजी आउटडेटेड हो जाता है। ऑल्दो वो यूज हो सकता है, बट जब नया टेक्नोलॉजी आता है तो पुराने वाले को यूज करता नहीं है, सब नए की ओर शिफ्ट हो जाता है। तो उस केस में आपके पुराने वाले एसेट्स का वैल्यू जो कम हो गया because of upgradation in new technology, तो आप कहते हो मेरा पूरा ओल्ड एसेट्स ऑब्सलीट हो गया, आउटडेटेड हो गया। तो इसका ये भी एक कारण है डेप्रिसिएशन का। एक्सीडेंट, जैसे मान लो लॉस बाय फायर, ये एक्सीडेंट है, है ना। अर्थक्वेक, फ्लड, इन सबसे मशीन का वैल्यू कम हो, हो गया। जैसे मान लो कि अभी आप देखते हो बहुत जगह बाढ़ आ गया है, तो बाढ़ आने से बहुत सारे एसेट्स डिस्ट्रॉय होते हैं, वैल्यू कम होता है, तो ये भी एक डेप्रिसिएशन का रीजन है, accident. Depletion, depletion word use करते हैं नेचुरल रिसोर्सेस वेस्टिंग एसेट्स के लिए, अभी बताए थे ना, वेस्टिंग एसेट्स के लिए डेप्लेशन वर्ड यूज करते हैं। एग्जाम्पल है नेचुरल रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्सेस के जो वेस्टिंग एसेट्स है, इसका जब हम एक्सट्रैक्शन करते हैं ना, तो इसके लिए डेप्लेशन वर्ड यूज करते हैं। धरती के अंदर coal, petroleum, natural gas limited है, जैसे जैसे हम उसका एक्सट्रैक्शन करते हैं उसकी क्वांटिटी और वैल्यू क्या होता है, कम होता है, उसके लिए डेप्लेशन वर्ड यूज करेंगे। Next, permanent fall in market price of assets. जैसे मान लो बच्चे, अगर एसेट्स का, फिक्स एसेट्स का मार्केट प्राइस फ्लक्चुएट करता है तो उससे बुक वैल्यू चेंज नहीं करते हैं, लेकिन अगर आपके फिक्स एसेट्स का मार्केट प्राइस परमानेंटली घट गया, आपके फिक्स एसेट्स का मार्केट प्राइस परमानेंटली घट गया, तो उस केस में क्या होगा, permanent fall in market price की वजह से आपके एसेट्स का वैल्यू कम हो जाएगा, है ना, डेप्रिसिएट करेगा। तो these are the causes of depreciation: constant use, expiry of time, expiry of legal right, obsolescence, accident, depletion and permanent fall in market price. Note it, note कर लीजिए इसको, हो गया, डन, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट है need, importance and objects of providing depreciation. बच्चे डेप्रिसिएशन हम लोग क्यों इंपोज करते हैं, क्या रीजन है डेप्रिसिएशन इंपोज करने का, डेप्रिसिएशन इंपोज करने से क्या फायदा होगा, नहीं करेंगे तो क्या लॉस होगा, चलिए देखते हैं। First one is for ascertaining the true profit and loss. जैसे कि ट्रू प्रॉफिट और लॉस फाइंड आउट करने के लिए डेप्रिसिएशन इंपोज करना जरूरी है। जैसे जब आप डेप्रिसिएशन इंपोज करेंगे तो आप अपने कॉस्ट में डेप्रिसिएशन भी लिखे तो सही प्रॉफिट आएगा, डेप्रिसिएशन नहीं लिखोगे तो प्रॉफिट ज्यादा आएगा, इनकम टैक्स ज्यादा देना पड़ेगा। एक एग्जांपल देते हैं। अक्सर क्या होता है, बच्चे लोग ना कैलकुलेट करते रहते हैं कि अच्छा Chandan Sir को फायदा कितना होता है कोचिंग से। आप काउंट करते हो तो अच्छा इस बैच में इतना बच्चा, इतना बैच चलाते हैं, इतना पैसा लेते हैं, इनटू कर देते हो, तेजी में कर देते हो ना। हाँ, आप क्या करते हो, देखते हो अच्छा सर के पास 300 स्टूडेंट हैं, हैं, 25,000 फीस लेते हैं, लेते ना, तो तुरंत काउंट कर लेते हो, अच्छा सर को 75 लाख रुपीज एनुअली हो रहा है, हो रहा है ना जी, तुरंत यही काम करते हो।
देखते हो कि 300 स्टूडेंट हैं या 25,000 ले रहे हैं तो 75 लाख रुपया आया साल में सर के पास। अब क्या करते हो उसके बाद, जोड़ते हो सर इतना रेंट देते हैं, है ना, क्या करते हो, 1 लाख रुपया पर मंथ रेंट है। तो आप क्या करते हो बच्चे तुरंत कि अच्छा इसका मतलब 12 महीने में सर कितना रुपया रेंट देंगे, 12 लाख रुपया, है ना। 2 लाख रुपया टीचर्स पेमेंट है पर मंथ, तो कहते हो अच्छा इसका मतलब 24 लाख रुपया टीचर को देते हैं साल में, 36 लाख माइनस कर दिए, 2 लाख रुपया बिजली बिल माइनस कर दिए, 38 लाख, 2 लाख रुपया एडवर्टीजमेंट माइनस कर दिए, 40 लाख। अब कहते हो अच्छा टोटल खर्चा सर का 75 लाख में से 40 लाख खर्चा है, 35 लाख रुपया साल में कमाते हैं सर, एक फॉर्च्यूनर के बराबर, कहते रहते हो ना। लेकिन ऐसा नहीं है बच्चे, हम जो पूंजी लगाए हैं 20 लाख रुपया कोचिंग में, आ, उन एसेट्स का वैल्यू भी तो कम हो रहा है। जो 20 लाख रुपया हम कोचिंग में लगाए हैं, जरा सोचो कि इसको हम ना 10 साल बाद बेचेंगे तो 2 लाख रुपया हमको मिलेगा 10 साल बाद। तो 10 साल में मेरा एसेट्स का वैल्यू घटा कितना, 18 लाख रुपया घटा ना। तो कहोगे सर 1,80,000 आपके एसेट्स का वैल्यू घट रहा है, अप्रॉक्स 2 लाख। मतलब जो आप चालीस पैंतीस लाख कंसीडर कर रहे थे मेरा इनकम, उसमें से 2 लाख और कम कर दो, एक अस्सी जो डेप्रिसिएशन का आया है एक अस्सी माइनस कर दो अप्रॉक्स मैंने कहा, तो उतना और कम हो जाएगा। मतलब कि सही प्रॉफिट और लॉस जानने के लिए आपको डेप्रिसिएशन भी माइनस करना पड़ेगा, नहीं करोगे तो आपका प्रॉफिट ज्यादा आएगा, then accordingly you have to pay more taxes. इसलिए फॉर ascertaining और knowing the true profit and loss, we have to impose depreciation on the fixed assets. Clear? And we will write depreciation in the debit side of profit and loss account. Profit and loss account का डेबिट साइड में लॉस रिकॉर्ड होता है, एक्सपेंस रिकॉर्ड होता है, तो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है, ठीक है। तो सही प्रॉफिट और लॉस जानने के लिए डेप्रिसिएशन इंपोज करना जरूरी है। For showing the true and fair view of financial position, बच्चे फाइनेंशियल पोजीशन जो होता है बिजनेस का वो बैलेंस शीट से पता चलता है। और अब जा सोचो कि अगर आप डेप्रिसिएशन इंपोज नहीं करोगे तो बैलेंस शीट में जो आपका एसेट्स है वो ज्यादा वैल्यू शो करेगा, ज्यादा वैल्यू शो करेगा। तो इसलिए डेप्रिसिएशन जब इंपोज करोगे ना तो आप एसेट्स के वैल्यू में से उतना डेप्रिसिएशन माइनस कर दिए तो सही फाइनेंशियल पोजीशन पता चलेगा। तो सही प्रॉफिट जानने के लिए, सही फाइनेंशियल पोजीशन जानने के लिए डेप्रिसिएशन इंपोज करना जरूरी है। और सुनिए, to ascertain the accurate cost of production, production का एक्यूरेट कॉस्ट क्या आता है। जैसे कि एग्जांपल तौर पे सोचो, हम आप लोग को पढ़ा रहे हैं, आपको सर पर स्टूडेंट आपका क्या खर्चा आता है, कोई चीज आप मान लो मैन्युफैक्चर करते हो, पर यूनिट क्या कॉस्ट आता है, तो क्या कॉस्ट में बस रॉ मटेरियल का कॉस्ट और इलेक्ट्रिसिटी और वेजेस जोड़ोगे लेबर का? नहीं, you will also impose depreciation.
Depreciation is the part of cost. Fix assets का वैल्यू भी तो घट रहा है, तो इसलिए सही कॉस्ट के लिए डेप्रिसिएशन भी इंपोज करेंगे और पर यूनिट से नंबर्स ऑफ यूनिट प्रोड्यूस से उसको डिवाइड कर देंगे। तो सही कॉस्ट जानने के लिए डेप्रिसिएशन इंपोज करना जरूरी है। To provide fund for replacement of asset. देखो, अ, जैसे हमने अभी एग्जांपल दिया कि कोचिंग में हम 20 लाख रुपया लगाए हैं, 10 साल तक ये सारे एसेट चलेंगे, 10 साल बाद एसेट्स रिप्लेसमेंट मांगेंगे, कोई एसेट पहले रिप्लेस करना पड़ेगा, कोई बाद में करना पड़ेगा। मतलब आप जानते हो ना कि ज-, जो ही एसेट्स यूजलेस होता है तो उसको रिप्लेस करना पड़ता है और नया एसेट्स अपडेट करना पड़ता है, ठीक है। तो एसेट्स को रिप्लेसमेंट के लिए पैसे चाहिए, तो अगर हम डेप्रिसिएशन इंपोज करेंगे तो हमारे पास एक फंड तैयार हो जाएगा। डेप्रिसिएशन इंपोज करेंगे तो हमारे पास एक फंड तैयार हो जाएगा और इससे एसेट्स का रिप्लेसमेंट जो होगा इजी है। अदरवाइज डेप्रिसिएशन इंपोज नहीं करेंगे तो रिप्लेसमेंट में दिक्कत होगा। तो इसलिए, अ, to provide fund for replacement of assets it is necessary to impose depreciation, ठीक है। Next, to prevent the distribution of profit out of capital, कि प्रॉफिट हम कैपिटल में से डिस्ट्रीब्यूट ना कर दें, अ, इसके लिए डेप्रिसिएशन इंपोज करना जरूरी है, ठीक है। And after that for avoiding over payment of income tax depreciation is deductible, कि इनकम टैक्स हम ज्यादा ना पे कर दें, इसलिए डेप्रिसिएशन हम लिखते हैं, ठीक है। चलिए इसको नोट करिए तो, ठीक है, इसको नोट करिए, हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट है फैक्टर्स और elements determining the amount of depreciation. बच्चे डेप्रिसिएशन किन किन चीजों से प्रभावित होता है, किन किन फैक्टर्स से डेप्रिसिएशन अफेक्ट होता है, ध्यान दीजिएगा। डेप्रिसिएशन आपका तीन फैक्टर्स से अफेक्ट होता है, cost of assets, estimated useful life of assets और estimated residual value of the asset. जैसे मान लो कि अगर हमको एनुअल डेप्रिसिएशन निकालना है, एनुअल डेप्रिसिएशन कि एनुअली हमारे एसेट्स का वैल्यू कितना कम हो रहा है, तो कैसे निकालेंगे? Total cost minus scrap value upon Estimated useful life of assets. एक एग्जाम्पल तौर पे मानिए कि हमने कोई एक मशीन खरीदा एक लाख रुपए में और वो मशीन दस साल चलेगा एंड आफ्टर टेन ईयर्स अगर हम उसको बेचेंगे तो बीस हजार रुपया उसका स्क्रैप वैल्यू मिलेगा। तो कहोगे सर दस एक लाख का मशीन हो गया, स्क्रैप वैल्यू बीस हजार, एस्टिमेटेड लाइफ टेन ईयर्स, तो हमारे मशीन का वैल्यू टेन ईयर्स में एटी थाउजेंड डेप्रिशिएट किया है, तो ईच ईयर कितना, एट थाउजेंड पर ईयर। ठीक है, तो एनुअल डेप्रिसिएशन कैसे निकलेगा? Total cost minus scrap value upon estimated useful life of assets. आपको क्वेश्चन में अगर एसेट्स का कॉस्ट दिया रहेगा टोटल कॉस्ट, तो टोटल कॉस्ट में से स्क्रैप वैल्यू माइनस कर दीजिएगा, एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ से डिवाइड कर दीजिएगा, you will get annual depreciation. But एक बात ध्यान रखना है कि while you are taking total cost, तो टोटल कॉस्ट में सभी कॉस्ट इंक्लूड करिएगा। सभी मतलब क्या कि एसेट्स को खरीदने में जो पैसा लगा, उसको लाने में जो कैरेज दिए, इंस्टॉल करने में जो इंस्टॉलेशन चार्ज दिए, मशीन को रखने के लिए जो आयरन पैड इस्तेमाल हुआ, वो सब कैपिटल एक्सपेंडिचर है। You will add that to concerned assets account. ठीक है, मतलब कि कभी भी एसेट्स के टोटल कॉस्ट में एसेट्स को खरीदने में, लाने में, इंस्टॉल करने में जो भी पैसा लगा वो सब इसके टोटल कॉस्ट में आप ऐड करोगे। ठीक है, टोटल कॉस्ट में से स्क्रैप वैल्यू माइनस कर लो, एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ से डिवाइड कर दो, you will get annual depreciation. ठीक है, तो डेप्रिसिएशन इन तीन फैक्टर से अफेक्ट होता है, total cost, estimated useful life और estimated residual value of the assets. ठीक है, नोट कर लीजिए इसको, नोट इट। अब नेक्स्ट क्लास में हम डेप्रीसिएशन के न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब ऐसे कोई भी स्टूडेंट्स जो हमसे ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं, आप फेस टू फेस जुड़ना चाहते हैं, तो आप Goodwill Educare का ऑफलाइन ब्रांच ज्वाइन करिए। हमारा ऑफलाइन सेंटर Varanasi में है, Lanka पे। Lanka पे कहां पे? तो Lanka पे बीएचयू के पास Ravidas Gate है। Ravidas Gate पे आएंगे, गेट के अंदर घुसेंगे, सौ मीटर बाद Lanka थाना है, थाना के जस्ट बगल में सटे हुए मेन रोड पे Goodwill Educare का ऑफलाइन सेंटर है। जिन बच्चे को ज्वाइन करना है, कॉमर्स से रिलेटेड कोई भी कोर्स हो, चाहे eleventh and twelfth commerce course हो, सीयूईटी में बीकॉम और एमकॉम एंट्रेंस का कोर्स हो, या BCom first second third year का कोर्स हो, किसी भी कोर्सेस में अगर आप अगर अपने आप को इनरोल करना चाहते हो तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है Goodwill Educare, क्योंकि पूरे Varanasi में और Uttarpradesh में प्योर कॉमर्स कोचिंग एक ही है, that is Goodwill Educare. बाकी जो भी कोचिंग में जाओगे सब कोई खिचड़ी पकाएगा, कॉमर्स वाले को साइंस के साथ कभी बैठा देगा, कभी आर्ट्स के साथ बैठा देगा इकोनॉमिक्स क्लास के लिए। तो बच्चे आप कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स हो, प्योर कॉमर्स कोचिंग के लिए ज्वाइन करिए Varanasi में Goodwill Educare कोचिंग, जहां पे हर सब्जेक्ट के अलग-अलग एक्सपर्टीज मिलेंगे। अकाउंट्स के लिए अलग टीचर, बिजनेस स्टडीज के लिए अलग, इकोनॉमिक्स के लिए अलग, अप्लाइड मैथ के लिए अलग, इंग्लिश के लिए अलग, फिजिकल एजुकेशन के लिए अलग, ठीक है, सीयूईटी की तैयारी में मैथ्स के लिए अलग, रीजनिंग के लिए अलग, जीके के लिए अलग, इंग्लिश के लिए अलग, अकाउंट बिजनेस इकोनॉमिक्स के लिए अलग, अप्लाइड मैथ के लिए अलग, मतलब जितने सब्जेक्ट उतने फैकल्टीज। डाउट सॉल्व करने के लिए मेंटर अलग से अवेलेबल हैं। हर सब्जेक्ट का आपको प्रिंटेड नोट्स मिलेगा, डीपीपी मिलेगा, पीवाईक्यूज मिलेगा, वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा, मॉक टेस्ट होगा, फुल फ्लेज टेस्ट होगा, चैप्टर वाइज टेस्ट होगा। मतलब आपको इतना एक्सपर्ट हम बना देते हैं कि आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है। आपके सिलेक्शन की जिम्मेदारी हम लेते हैं। आपका सिलेक्शन मेरा सिलेक्शन है, क्योंकि आप अगर सिलेक्ट हुए तभी समझते हैं मेरा भी अचीवमेंट है। तो आप कॉमर्स से रिलेटेड किसी भी कोर्स में अपने आप को अगर एक्सेल तक ले जाना चाहते हैं, एक्सपर्ट बनाना चाहते हैं, तो आपके लिए बेस्ट चॉइस होगा कि Goodwill Educare में एडमिशन लेना। ठीक है, अभी सीट खाली है, अगर आप एडमिशन लेंगे तो सीट मिल जाएगा, क्योंकि हमारे यहां अक्सर होता है कि सीट फुल हो जाता है। मैं आपको जानकारी दे रहा हूं कि अभी सीट खाली है। आप अगर अपने आप को इनरोल करना चाहते हो तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल करिए या सीधे हमारे ऑफलाइन सेंटर में विजिट करिए। मैप पे लिखिए, गूगल मैप पे Goodwill Educare, हमारा ऑफलाइन सेंटर का एड्रेस आ जाएगा। और हां, अगर आपने अभी तक Goodwill Educare के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, जिससे कि वीडियोज अपलोड होते ही सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। आज के वीडियोज को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, ठीक ना। और किसी भी कोर्सेस में अपने आप को अगर इनरोल करना चाहते हो, चाहे इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का किसी भी कोर्सेस में, तो आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे हमें कॉल या व्हाट्सएप कर लीजिए। फिर हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन तब तक आप थ्योरी नोट कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका शेयरिंग और सपोर्ट से ही आज हम आपको हर टॉपिक का लेक्चर प्रोवाइड करते हैं। तो प्लीज लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, कमेंट में बताइएगा कि आपके स्कूल में एग्जाम कब से है।